ब्रह्माण एक ऐसी जगा जिसके ना आगे कुछ है और ना ही पीछे ब्रह्माण अनन्ध है और आज तक कोई भी इस बात का जवाब नहीं दे पाया है कि ब्रह्माण कितना बड़ा और विस्तृत है और इसमें कितने ग्रह और उपग्रह है इनी लाखो करोडो ग्रहों में से हमारी पिर्थ्वी भी एक ग्रह है और काफी समय तक ऐसा माना जाता था कि केवल पिर्थ्वी ही एक ऐसा ग्रह है जहां जीवन संभाव है लेकिन कुछ समय पहले विज्यानिकों ने ये धार्णा पूरी तरह बदल दी है और अब सभी ये मानते हैं कि ब्रह्माण में ऐसे बहुत सारे ग्रह हो सकते हैं जिन पर जीवन के होने की आशक्का है हाल ही में ऐसे साथ नए ग्रह भी टूड़े गए हैं जिनका एको सिस्टम पृत्वी के एको सिस्टम से मेल खाता है आप लोगों में से बहुत से लोग ऐसे भी होंगे जो ये सारी बाते पहले से जानते होंगे लेकिन अगर हम कहें कि ब्रह्माण में फूबहू पृत्वी जैसे भी ग्रह मौजूद है और उन ग्रहों पर भी हमारी पृत्वी जैसे शहर है और हमारे हमशकल भी है तो क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे इस अवधार्णा को विज्ञान की भाषा में पैरलर यूनिवर्स पैरेडॉक्स यानि समनांतर ब्रह्माण भी कहा जाता है इस पैरेडॉक्स के अनुसार प्रहमाण में कुछ ग्रह ऐसे भी है जो पृत्वी की कार्बन कॉपी है आज का हमारे ही एपिसोड ऐसी ही एक गटना से आपको रूबरू कराएगा जिन में पैरलर यूनिवर्स से आए व्यक्तियों के होने के सबूत मिलते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सन 1954 अनेड़ा एरपोर्ट जपान पर वैक समाने दिन था सभी यातरी और एरपोर्ट स्टाफ किसी समाने दिन की तरह अपने अपने कामों में व्यस्त थे विमानों की आवाजाही के कारण या एरपोर्ट विश्व के कुछ सबसे व्यस्त एरपोर्ट में से एक माना जाता है दोपहर के तकरीवन साड़े बारा बजे इस एरपोर्ट पर यूरोप से आये एक विमान लैंड हुआ और सभी यात्री चैक आउट काउंटर की तरफ बढ़ चले कुछी देर बाद चैकिंग काउंटर पर बैटे कस्टम अधिकारी न्यूक आटो का एक ऐसे व्यक्ति से सामना हुआ जिसे मिलने के बाद न्यूक की जिंदगी बदल गई इस व्यक्ति ने किसी कॉर्परेट प्रोफेशनल जैसे कपड़े पैने हुए थे और वे व्यक्ति अपने चैरे पर आत्म विश्वास से भरी मुस्कराहट के साथ न्यूक के काउंटर तक पहुचा और न्यूक को अपना पासपोर्ट थमाया उस पासपोर्ट को देखकर न्यूक अचरज में आ गया क्योंकि जिस कंटरी का नाम उस पासपोर्ट पर लिखा था वैसी किसी भी कंटरी का नाम न्यूक ने कभी नहीं सुना था अधिक जानकारी के लिए न्यूक और कुछ अन्य अधिकारियों ने उस व्यक्ति को वहीं रोक लिया और उच अधिकारियों को इस विशे में जानकारी दी गई कस्टम अधिकारियों ने उस व्यक्ति से जपान आने का कारण पूछा जिसका जवाब देते वे उस व्यक्ति ने बताया कि वे बिजनस के सिलसिले में जपान आया है उस व्यक्ति ने अपने वालेट से कुछ उर्योपन करंसी के नोट निकाले और उन अधिकारियों को दिखाते वे बोला कि वे पहले भी इसी पासपोर्ट के अधार पर यूरोप के देशों में घूम चुका है कस्टम अधिकारियों ने उस व्यक्ति के पासपोर्ट की ठीक से जाच की तो पाया कि उस पासपोर्ट पर लगी सारी स्टैम बिल्कुल असली हैं और उसके पासपोर्ट पर पासपोर्ट इशू करने वाले देश का नाम टॉरेट था अधिकारियों ने इस व्यक्ति से पूछा कि ये टॉरेट नाम की कंट्री कौन से कॉंटिनेंट का हिस्सा है तो इस व्यक्ति ने जवाब दिया कि टॉरेट फ्रांस और स्पेन के बीच में कहीं स्थित है यह सुनकर वहां मौझूद सभी कस्टम और एरपोर्ट अधिकारी हरान रह गए क्योंकि किसी ने भी इस से पहले ऐसे किसी देश का नाम नहीं सुना था एक ऐसा देश जो हमारी पिर्थी पर है ही नहीं सभी को इस बात का अंदेशा होने लगा कि इस पूरे मसले को वह लोग जितना समानने समझ रहे थे वह दरसल उससे कहीं ज़्यादा पेचीदा मामला था नियूग ने उस व्यक्ति के आगे एक वर्ल्ड मैप रखा यहां एंडोरा नहीं टॉर्ड लिखा होना चाहिए था यह सुनकर सभी को वह व्यक्ति संदिक लगने लगा और उसकी बातों पर सबको संदे होने लगा आखिर ऐसा कैसे हो सकता था कि कोई इंसान कुद को एक ऐसे देश का वासी बता रहा था जो देश इस दुनिया में है ही नहीं और यही नहीं उस व्यक्ति के पास उस देश का वीजा पासपोर्ट, अडेंटिटी प्रूफ, इंप्लॉई एडी जैसे सबूत थे जो उस व्यक्ति की बातों को जुटला नहीं सकते थे अधिकारियों ने उस व्यक्ति से उस कंपनी का नाम पूछा जहां वो जा रहा था लेकिन जिस कंपनी का नाम उस व्यक्ति ने बताया था उस कंपनी ने उस व्यक्ति को पैचानने से साफ इंकार कर दिया उनका कहना था कि उन्होंने ऐसे किसी भी व्यक्ति को कोई अपार्टमेंट नहीं दी थी और जब उस व्यक्ति के बताए होटल मैनेजमेंट से बात की गई तो उन लोगों ने भी यही कहा कि उनके पास उस व्यक्ति की कोई प्री बुकिंग नहीं थी उस व्यक्ति ने अधिकारियों का शक दूर करने के लिए उस होटल की बुकिंग स्लिप उस कंपनी से मिला अपॉंट्मेंट लेटर और अपने बैंक की चेक बुक दिखाई ये सारे सबुत देखकर सभी अधिकारी सकते में आ गए उन लोगों को अपनी आखों पर विश्वास नहीं हो रहा था कुछ जाच करता हो ने अंदेशा जताया कि शायद ये कोई बेहस्चातिर चोर या कोई बैरूपिया है जो सब को गुमरा करने की कोशिश कर रहा है और उस व्यक्ति को पुलिस ने अपनी निगरानी में रखने का फैसला किया उस व्यक्ति और उसके सारे समान को कबजे में ले लिया गया और उसे एक होटल में कड़ी निगरानी के साथ ठहराया गया लेकिन अगली सुबा सभी लोगों के होश उड़ गये क्योंकि उस व्य एरपोर्ट पर जब्त किये गई सारे डॉकुमेंटस जैसे ड्राइविंग लाइसेंस और पासपॉर्ट एरपोर्ट से गायव हो गय थे। उस व्यक्ति के पास्पोर्ट पर लगी स्टैंप के अधार पर उन सभी कंट्री से उस व्यक्ति के बारे में जानकारी हासिल करने की कोशिश की गई लेकिन आज तक कोई भी उस व्यक्ति का आता पता नहीं लगा पाया है बहुत से लोगों का मानना है कि वे एक दूसरे आयाम से आया व्यक्ति था और गलती से हमारी दुनिया में आ गया था बहुत से विग्यानिकों और एक्सपर्टS का मानना है कि पैलल यूनिवर्स एक कल्पना मातरन नहीं है यदि हम ब्लैक होल या फिर चोथे आयाम में सफर करने का कोई तरीका इजाद कर ले तो हम भी पैरलल युनिवर्स में जा सकते हैं इतिहास में पैरलल युनिवर्स से आये व्यक्तियों की कई गटनाय मौझूद हैं जो ये विश्वास दिलाती हैं कि वाके ही ऐसा हो सकता है क्योंकि इस गटना से पहले भी पैरलल युनिवर्स से आये लोगों के मिलने की बात सामने आती रही है सन 1851 में एक अग्यात व्यक्ति जर्मनी के फ्रैंकपर्ट एंडर ओर्डन नाम की जगा पर पाया गया था उस व्यक्ति का कहना था कि वो लगजारिया नाम की जगा से आया है और यहाँ बटक गया है लेकिन लगजारिया नाम की कोई भी जगा हमारी धर्ती पर नहीं है पर वीडियोस बनाने के लिए प्रेडित करता है यदि आप लोगों के पास भी ऐसी कोई अद्बुत कहानी या विशे हो तो हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं हमें आके कमेंट्स का इंतिजार रहेगा शुक्रवार को फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार